ऑस्ट्रेलिया से Rekha Rajvanshi की कहानी Emily सुनिए vaidehi के स्वर में। तो ये कहानी मेरी ऑस्ट्रेलियन मित्र Emily की है। कई दिन बाद Emily मेरे घर आई। नीले रंग की शानदार लेक्सस स्पोर्ट्स कार से जब वो आती तो मेरे ऑस्ट्रेलियन पड़ोसी भी प्रभावित हुए बिना नहीं रहते। Emily की बात ही अलग थी। उसका चमकता हुआ रंग, तरतीब से कटे हुए बाल और बोटॉक्स से टाइट चेहरा, हर चीज़ उसे डिज़ाइनर पसंद थी। सिडनी के सबसे महंगे सबर्ब वोंडाई बीच पर उसका घर था। आते ही मसाला चाय की मांग करती और नाश्ते में उसे गोभी के पकौड़े या पापड़ी चाट पसंद थी तो मैं तैयारी करके रखती। Emily बहुत स्वाद से सब कुछ खाती। जब वो आती तो रौनक सी हो जाती, दुनिया भर की बातें बताकर मन लगाए रखती। उसकी बातों से उसके आसपास के लोग, उसके मित्र सभी का पता लग गया था। आप सोच रहे होंगे वो मुझे कहाँ मिली, तो इसका किस्सा भी एक अजीब ही है। सोलह साल पहले मेरे पास एक चिट्ठी ट्रांसलेशन के लिए आई। चिट्ठी में लिखा था, प्रिय गोपाल, आशा है आप ठीक होंगे। भारत में आपने मेरा ध्यान रखा, उसके लिए आभार। आपने लिखा है कि आप मेरे पैसे वापस लौटा देंगे, तो मैं ये कहना चाहती हूँ कि आप उन्हें लौटाने की न सोचें, बल्कि अपना छोटा सा होटल बनाने का सपना पूरा करने में खर्च करें। ईश्वर की कृपा से मैं बहुत भाग्यशाली रही हूँ और आपकी मदद कर रही हूँ ताकि आप अपनी ज़मीन पर एक होटल बना सकें। शुभाकांक्षी Emily. मुझे ये चिट्ठी जिस एजेंसी ने अनुवाद के लिए भेजी थी, मैंने उन्हें अनुवाद के साथ अपना बिल भी भेज दिया, परंतु जब तीन महीने तक कोई पेमेंट नहीं आया, तब चिट्ठी पर लिखे नंबर पर मैंने एजेंसी का नंबर समझकर संपर्क किया। फ़ोन किसी ने लिया नहीं, तो मैंने एक मैसेज छोड़ दिया। अगले दिन मेरे पास फ़ोन आया, हेलो, मुझे आपका मैसेज मिला। मैंने पूछा, आप कौन बोल रही हैं? उत्तर आया, Emily. I am Emily here. आपने ट्रांसलेशन के पेमेंट के लिए मैसेज छोड़ा था, पर मैंने तो पेमेंट कर दिया। उसने धीमी और विनम्र आवाज़ में कहा, नो you never paid. तीन महीने से मैं आपकी एजेंसी को काम करने के लिए कांटेक्ट कर रही हूँ, एक चिट्ठी ट्रांसलेट करके, और आपने आज तक उसका पेमेंट नहीं भेजा, ये ठीक नहीं है। मैंने भावहीन आवाज़ में जवाब दिया, ओ पर मैंने तो एजेंसी को तभी पैसे दे दिए थे, मैंने तो वो चिट्ठी ट्रांसलेशन के लिए भेजी थी। वो बोली। मुझे समझ में आया कि एजेंसी नहीं क्लाइंट है। मैंने क्षमा मांगते हुए कहा, सॉरी, लगता है मैंने गलत नंबर पर फ़ोन कर दिया है। Emily बोली, कोई बात नहीं, मैं एजेंसी से बात करती हूँ, पर क्या मैं एक बात पूछ सकती हूँ? जी ज़रूर, मैंने कहा, मैं हिंदी सीखना चाहती हूँ, क्या आप किसी को जानती हैं? उसने पूछा।
मैं ही ऑस्ट्रेलियन एडल्ट्स को हिंदी पढ़ाती हूँ, एक वीकेंड कॉलेज में, मैंने उत्तर दिया। ओह, कितनी अच्छी बात है, आपसे मिल सकती हूँ? ज़रूर, मैंने कहा। हमने फ़ोन नंबर शेयर किए और सप्ताहांत में मिलना तय किया। Emily शनिवार को समय पर आई और हमारी हिंदी क्लासेस शुरू हो गई। उसने धीरे धीरे अपनी कहानी मुझे बताई। उसकी बातों से पता चला कि वो इंडिया कभी नहीं जाना चाहती थी। उसको गंदगी से बेहद नफरत थी, पर उसकी एक इंडियन मित्र थी प्रभा, जिसने उसे कलकत्ता आने के लिए प्रेरित किया। प्रभा शांति निकेतन में पढ़ी थी और Emily की उससे अच्छी दोस्ती थी। Emily कोई बिजनेस चलाती थी जिसमें अकाउंटेंट के तौर पर उसने मदद की थी। तो उसके कई बार अनुरोध करने पर Emily ने कलकत्ता जाने की योजना बनाई। Emily कह रही थी कि जैसे ही मेरा प्लेन कलकत्ता पहुंचा और मैं प्लेन से उतरी तो मुझे लगा यही तो वो जगह है जहां मैं आना चाहती थी। मैंने दिल में ऐसी खुशी महसूस की और वहाँ की गरीबी जब देखी तो मुझे लगा मैं बहुत लकी हूँ, मेरे पास ज़रूरत से ज़्यादा है। और मैंने निर्णय लिया कि मैं भारत के तीन लोगों की सहायता करके उनका जीवन बेहतर बनाऊंगी। जो टैक्सी मैंने ली उसका ड्राइवर गोपाल वह पहला व्यक्ति था जिसका सपना था अपना छोटा सा होटल बनाना। मैंने सोचा कि मैं उसकी मदद करूंगी और मैंने उसे कुछ लाख रुपए भेज दिए। तो अब समझ आया कि जो चिट्ठी मैंने ट्रांसलेट की थी वो किसके लिए थी। हर हफ्ते Emily आती, कभी भारतीय कपड़ों और जेवरों में होती तो कभी पैंट शर्ट में होती। वो सात भाषाएं बोल सकती थी। आती तो हिंदी कम कम सीखती, बातें ज़्यादा करती। एक दिन मैंने पूछा, Emily बाकी दो लोग कौन थे जिनकी तुमने सहायता की? Emily मुस्कुराने लगी। जब वह मुस्कुराती तो उसके गालों पर गड्ढे पड़ जाते, आंखों में अजीब सी चमक आ जाती, उसका गोरा रंग लाल लगने लगता। मैंने उसकी तरफ देखा, वो कह रही थी, दूसरा व्यक्ति जिसे मैंने चुना वो भी एक टैक्सी ड्राइवर रघु था। जब मैं जयपुर गई तो वह मुझे अपनी टैक्सी में उदयपुर तक ले गया। मेरा बहुत ख्याल रखा और पाँच घंटे के रास्ते में उसने अपनी टूटी फूटी इंग्लिश में मुझे बताया कि उसका परिवार गांव में है, माँ बीमार है और पिताजी खेतों में काम करते हैं। तब मेरी गांव देखने की इच्छा हुई और मैंने उससे कहा कि उदयपुर से लौटते हुए मैं उसके गांव जाना चाहती हूँ। रघु ने बड़ी खुशी से कहा कि मुझे अपने गांव में ले जाकर उसे बहुत खुशी होगी। तो वह दूसरा आदमी था जिसकी मैंने सहायता की। अच्छा Emily, तो रघु को कैसे हेल्प की? मैंने पूछा। रघु का सपना था कि उसकी अपनी टैक्सी हो जिसका मालिक वह खुद हो।
जिससे माता पिता को पैसे भेज सके। मैंने उसके लिए एक बड़ी आठ सीटों वाली प्राइवेट कार खरीद दी और बाद में जब मैं उसके गांव गई तो गांव वालों ने मुझे एक महारानी की तरह ट्रीट किया। मैंने पहली बार देखा कि इतनी गरीबी है पर लोग फिर भी खुश हैं। बात यहीं ख़त्म करनी पड़ी क्योंकि मुझे बच्चों को ट्यूशन से पिक करने जाना था। Emily भी चाय पीकर चली गई। कुछ दिनों के लिए उसे फिर भारत जाना था। उदयपुर उसे बहुत पसंद आया था। उसने लेक पैलेस होटल में अपना कमरा बुक किया और वहाँ चली गई। मैं अपने रूटीन में व्यस्त रही। दो महीने बाद उसका फ़ोन आया। तब मैं बाज़ार में ग्रॉसरी खरीद रही थी। Hello, when can I come and see you? मैं संडे को फ्री हूँ, क्या ग्यारह बजे ठीक है? मैंने पूछा। बिल्कुल ठीक है, मुझे आपको बहुत सारी बातें बतानी हैं। उदयपुर कितना सुंदर था। Emily बहुत खुश थी। मैंने कहा, Emily मुझे तुम्हारी सारी बातें सुननी हैं, प्लीज़ आओ इस संडे को मिलते हैं। इस अंतराल में मुझे उसके बारे में बहुत कुछ पता चल चुका था। जब Emily छोटी थी तब उसके माता पिता का तलाक हो गया था। जब वो दो साल की थी तो एक दिन माँ बाप में लड़ाई हो गई और कुछ महीनों बाद उनका तलाक हो गया। Emily को लेकर उसके पिता सिडनी आ गए और एक यूनिवर्सिटी में पढ़ाने लगे। घर में नैनी उसकी देखभाल करती थी। उसके पिता का एक दोस्त था रॉबर्ट, एक कंपनी में जनरल मैनेजर था। उसकी पत्नी जूलिया उसे बहुत प्यार करती थी। उनके कोई संतान नहीं थी, तो एक दिन उसके पिता ने जूलिया और रॉबर्ट से कहा, अगर मुझे कुछ हो गया तो Emily का ख्याल तुम दोनों को ही करना पड़ेगा। Emily ने बताया था जैसे यह बात वो यूं ही नहीं कह रहे थे, बल्कि उन्हें कोई पूर्वाभास हो गया था। उसके कुछ ही दिनों बाद एक कार दुर्घटना में वे चल बसे। तब शायद मैं पाँच एक साल की थी। जूलिया और रॉबर्ट ने मुझे गोद ले लिया। मैं उनके एक बड़े से घर में आ गई और एक महंगे प्राइवेट स्कूल में जाने लगी। उन्होंने मेरी परवरिश में कोई कसर न रखी। और तुम्हारी माँ, उसका क्या हुआ? उन्होंने तुम्हें ढूंढा नहीं? मैंने पूछा। माँ का कुछ पता नहीं चला। आज तक मुझे उनका कुछ पता नहीं है। बाद में मेरी शादी पॉल से हुई। वह भी मेरी तरह बहुत अमीर था, पर हमारे कोई बच्चा नहीं था। तो रॉबर्ट और जूलिया के कहने से हमने एक एबोरिजिनल बच्चा एडॉप्ट कर लिया। अब वारू तीस साल का है और अपने घर में रह रहा है। इसके अलावा मुझे यह भी पता था कि जब से जूलिया और रॉबर्ट का देहांत हुआ और उसे सारी संपत्ति मिली तो वह अचानक बहुत अमीर हो गई। उसने अपनी नैनी के साथ विश्व भ्रमण तो किया ही, बल्कि भारत भी गई और तीन लोगों के सपने पूरे करने और उनका जीवन सुधारने का निर्णय लिया। इनमें से दो का तो मुझे पता था, पर तीसरा भाग्यशाली कौन था आज ज़रूर पूछूंगी।
मैंने रविवार को अपना काम निपटाया और Emily का इंतज़ार करने लगी। ठीक वक्त पर उसकी गाड़ी रुकी। दरवाज़ा खोला तो Emily हाथ में गिफ्ट बैग लेकर अंदर आई। साठ साल की होते हुए भी वो पैंतालीस साल की लग रही थी। लपक कर गले मिली, मेरे लिए उदयपुर से कुर्ता सलवार लाई थी। उससे इतने दिन बाद मिलकर अच्छा लगा। आज का हिंदी पाठ शॉपिंग पर आधारित था। बीच में वो मुझसे पूछने लगी, how do you do it, कैसे करते हो आप लोग क्या? मैंने पूछा, सलवार या साड़ी उठाकर आप इंडियन लेडीज़ पी कैसे करती हैं, वो भी पब्लिक टॉयलेट्स में, और टॉयलेट पेपर भी नहीं होता। कहते हुए वो हंस पड़ी। सब आदत हो जाती है ना Emily, ऐसे ही रहते आए हैं लोग वहाँ, मैंने कहा और बात बदलते हुए पूछा, तो Emily तीसरा कौन था जिसे तुमने मदद के लिए चुना? Emily ने कहा, राकेश, वो उदयपुर लेक पैलेस में बटलर है। तो उसका क्या सपना था? मैंने पूछा। उसका बस एक ही ड्रीम है, ऑस्ट्रेलिया आना और यहाँ से एमबीए करना। वैसे वो नेपाल से है पर इतना शरीफ और ईमानदार है, Emily कह रही थी। मैंने उसे एमबीए करने में मदद करने की सोची है। दरअसल मैंने उसके लिए घर का एक कमरा खाली कर दिया है। अच्छा, तो वो तुम्हारे पास रहेगा? मैंने आश्चर्य से पूछा। हाँ तो और क्या, राकेश से मुझे हेल्प मिलेगी। खाना भी बहुत अच्छा बनाता है, मेरे लिए कुछ भी करने को तैयार है, उसने बड़े आत्मविश्वास से कहा। चाय बनाते बनाते मैं सोचने लगी, ऐसा क्या है जो Emily एक जवान तीस साल के लड़के को घर में रखने को तैयार हो गई है। शायद अकेलापन लगता होगा। वैसे तो यहाँ औरतें इतनी स्वतंत्र और सेक्सी हैं कि हमेशा कोई ना कोई पुरुष मित्र ढूंढती ही रहती हैं। Emily की भी कुछ प्रेम कहानियाँ मुझे पता थीं, तो मन में अचानक ख्याल आया कि शायद उनके बीच कुछ रोमांस हो गया हो। पर तभी उसने अपने पर्स से फ़ोन निकाला और उसकी फ़ोटो दिखाई। एक दुबला पतला औसत कद का युवक था जो किसी भी दृष्टि से Emily का बॉयफ्रेंड तो हो ही नहीं सकता था। हाँ, एक हेल्पर बन सकता था। उसके जाने के बाद थोड़ी चिंता हुई कि एक अनजान पुरुष को अपने घर में लाकर इस तरह रखना Emily जैसी सुसभ्य महिला के लिए कितना सुरक्षित होगा। पर यह उसका मामला था तो मैंने इस बारे में सोचना ही बंद कर दिया। इसके बाद जितनी बार Emily आई, हमेशा राकेश के वीज़ा को लेकर परेशान रही। उसका यूनिवर्सिटी में एडमिशन करवाने से लेकर उसके वीज़ा की फ़ीस देने से लेकर सब कुछ Emily ने किया। अंततः जब वो यहाँ पहुँचा तो अपनी स्पोर्ट्स कार में उसे एयरपोर्ट लेने गई। फ़ोन पर उसने बताया कि बहुत खुश थी। बड़े शौक से तैयार किए गए कमरे में उसे ठहराया। सिडनी में कपड़े, जैकेट, लैपटॉप दिलवाने से लेकर सब कुछ किया ही।
उसके माथे पर लगे चोट के निशान को मिटाने के लिए प्लास्टिक सर्जरी भी करवा दी। मैं Emily के घर सिर्फ एक बार गई थी, वो भी राकेश के आने से पहले। सिडनी के महंगे इलाके के बीच में पास में एक बड़े खूबसूरत से घर में वो रहती थी। हर चीज़ वहाँ सलीके और सुंदरता से अपनी जगह पर लगी थी। महंगी पेंटिंग्स थी, चांदी की कटलरी थी और क्रिस्टल की क्रॉकरी उसके शीशे वाले शोकेस से झांक रही थी। हर तरफ समृद्धि की झलक दिखाई दे रही थी। हाँ, उसकी एक बात अजीब लगी। उसने बस औपचारिकतावश मुझे जल्दी जल्दी चाय पिलाई, जैसे वो यही चाहती थी कि बस हो गया मिलना पूरा, अब जाओ। उसके स्वर में न वो चहक थी न उत्साह जो मेरे घर आने पर होता था। मैंने कुछ अन्य ऑस्ट्रेलियन मित्रों को भी देखा था जो घर आकर बड़े शौक से भारतीय खाना खाते, परंतु कभी अपने घर खाने पर न बुलाते। पर Emily भी ऐसा ही करेगी, विश्वास नहीं हुआ। बस उसके बाद मैं कभी उसके घर नहीं गई। फिर राकेश के आने के बाद तो वह ऐसा व्यस्त हुई कि मुझे भूल ही गई। कभी मैं फ़ोन भी करती तो उसका मन न होता तो न लेती। मुझे थोड़ा दुख तो होता था। हम भारतीय लोग कुछ ज़्यादा ही इमोशनल होते हैं, पर ऑस्ट्रेलियन लोग कितनी आसानी से रिश्ता तोड़ देते हैं और भूल भी जाते हैं। शायद इसीलिए ये इतनी बार शादियां कर लेते हैं और जब चाहें रिश्तों की रजाई बदल लेते हैं। फिर उस साल दिवाली पर वो राकेश के साथ भारतीय कपड़ों में जेवर पहन सजी धजी हमारे घर आई। सबने पूजा की, खाना खाया और हंसते बोलते समय बिताया। जाने के बाद फिर उसका महीनों तक फ़ोन नहीं आया। अब तक मैंने मन को समझा लिया था कि बस साथ यहीं तक था। फिर अचानक क्रिसमस के आसपास उसका फ़ोन आया कि वो आना चाहती है। उसने बताया कि उसके बेटे वारू ने लड़की पसंद कर ली है। लड़की वियतनाम से है और चार्टर्ड अकाउंटेंट है। मुझे फ़ोटो दिखाई। वारू तो छः फीट से भी ज़्यादा लंबा था और उसकी फियोन्सी हाना उसके मुकाबले काफ़ी छोटी थी। Emily काफ़ी खुश थी। छः महीने बाद उसने फ़ोन किया और आने की इच्छा जाहिर की। अब हमारी दोस्ती में वो बात नहीं रही थी। उसकी ज़िंदगी में राकेश था, वारू था और हाना थी। उसकी विदेश यात्राएं बढ़ गई थीं। राकेश के साथ बिजनेस क्लास में सफ़र करती, उसे मदद मिल जाती। मैंने सोचा कि उसे मेरे लिए भी वक्त मिल गया, यही काफ़ी है। हमने चाय पी, इधर उधर की बातें की। उसने बताया अपना एक घर बेच दिया है और वारू को घर खरीदने में मदद कर रही है। वारू अपने घर में खुश है और राकेश उसके घर में काफ़ी सहायता करता है, आदि आदि।
फिर छः महीने बाद उसका फ़ोन आया। उसने बताया अब राकेश की अच्छी नौकरी लग गई है और वह उसके लिए नेपाली लड़की ढूंढ रही है। फिर एक दिन उसने कॉफ़ी के लिए कैचअप किया और बताया कि राकेश को लड़की पसंद आ गई है। अब उसकी चिंता थी राकेश के लिए अंगूठी व अन्य सामान खरीदना। उसकी भी शादी हो गई। Emily ने अपना एक फ्लैट उन्हें रहने के लिए दे दिया। इस बीच उसकी एक जीवन साथी पाने की इच्छा फिर प्रबल हो उठी। इधर उधर लोगों से मिलती रहती। पिछले सात साल इतनी व्यस्तता में बीते कि उसे कुछ होश ही नहीं था। बेटे वारू के बच्चे हो गए। हफ्ते में एक दिन उनकी देखभाल करती, उनकी अच्छी दादी बने रहने की भूमिका निभाती रही। अब उम्र बढ़ रही थी। हर दूसरे साल प्लास्टिक सर्जरी करवाती। बढ़ते वजन को कम करने के लिए खाना लगभग न के बराबर कर दिया था, पर अब घुटने जवाब दे रहे थे। इतना बड़ा घर और अन्य संपत्तियां उसे संभलती नहीं थी, तो बाकी के चार फ्लैट बेच दिए और राकेश को एक पुराने सबर्ब में टाउन हाउस खरीदवा दिया। एक कमरा राकेश ने उसके लिए भी रख दिया था, तो सप्ताहांत में वहां जाती और उनके साथ समय बिताती। अब तो मैं भी उसे भूलने ही लगी थी कि एक दिन फिर उसका मैसेज आया, मैं बहुत बीमार रही हूँ पर तुम्हें भूली नहीं हूँ, जल्द ही आऊँगी, इतनी सारी बातें हैं तुम्हें बताने को। मैंने भी उससे कहा, जब मर्जी Emily, गेट वेल सून। पंद्रह दिन बाद ही वो आई। एक अजीब तरह की खुशी उसके चेहरे पर थी। वो बोली, you know, मुझे अपनी माँ मिल गई। वो ब्रिस्बेन में रहती हैं, मेरे सौतेले भाई बहनों और भतीजियों के साथ। अच्छा, पर तुम्हें मिली कैसे? मैंने पूछा। एक दिन मुझे मेरी भतीजी ने संदेश भेजा। उसने एसेस्ट्री डॉट कॉम के द्वारा मुझे ढूंढ निकाला और चिट्ठी भेजी जिसमें मेरी माँ रोज़ का नाम भी लिखा था। मेरे पिता का भी जिक्र था। उसने मुझे बताया कि मेरी माँ बहुत बूढ़ी हैं पर मुझसे मिलकर बहुत खुश होंगी। तो मैं अपनी माँ से मिलने ब्रिस्बेन गई। मैं तो सिर्फ दो तीन साल की थी जब मैंने उन्हें देखा था, पर फिर भी अपनी माँ से मिलकर बहुत अच्छा लगा। माँ को कैसा लगा, मैंने पूछा। बहुत इमोशनल क्षण था। हम एक फाइव स्टार होटल में मिले। मेरी भतीजी ने बताया कि मेरे पिता से तलाक के बाद उन्होंने अपने बचपन के दोस्त से शादी कर ली। उससे उनके तीन बच्चे हुए, दो लड़कियां और एक लड़का। पूरा परिवार मुझसे मिलने होटल में आया। हमने साथ खाना खाया। बाद में मैं उनके घर गई। सबने बारबेक्यू, तरह तरह का मीट बनाया, सलाद, ब्रेड रोल, फलों के प्लेटर सजाए गए। हमने खाना खाया और अचानक मैंने महसूस किया कि मैं अकेली नहीं हूँ।
अच्छा लगा कि Emily को उसकी माँ मिल गई। अब उसका खाली समय ब्रिस्बेन में बीतने लगा, पर शीघ्र ही यह भी उसे मुश्किल लगने लगा। अब उसने अपना खूबसूरत बड़ा आलीशान घर बेच दिया और एक मॉडर्न यूनिट बुक कर ली। उसे इस बीच यूरोप में अपना ड्रीम बॉय भी मिल गया, उनहत्तर साल की Emily और बहत्तर साल का माइकल। जब उसने पहली बार माइकल को देखा तो उसकी खूबसूरत नीली आंखों में डूब गई। सब कुछ ठीक था, बस एक ही समस्या थी, माइकल की पत्नी को कैंसर था और वह उसकी देखभाल में व्यस्त था। जब वह उसके फ़ोन का जवाब न देता, Emily बहुत इग्नोर्ड महसूस करती। बाकी सब ठीक ही है। उसके बेटे वारू के तीन बच्चे हैं। राकेश अपनी पत्नी के साथ खुश हैं। Emily नए बड़े से चार बेडरूम के फ्लैट में जाने के इंतज़ार में है। मुझसे अब उसका कोई ख़ास संबंध नहीं बचा। हिंदी वो सीख ना सकी, भारतीय खाना वो खा नहीं सकती, भारतीय कपड़े उसने बांट दिए, महंगी पेंटिंग्स बेच दी, चांदी की कटलरी ऑक्शन कर दी। बस उसे एक ही इंतज़ार है कि कब माइकल उसे अपनाए और कब वो उसके साथ रहना शुरू करे। मुझे यकीन है कि सबके इतने सपने पूरे करने वाली Emily का सपना भी ज़रूर पूरा होगा। मुझे पता है कि Emily का फिर एक दिन फ़ोन आएगा और मुझे पता चलेगा कि Emily और माइकल की कहानी का क्या हुआ। कहानी सुनने के लिए बहुत बहुत आभार। यदि आपको अच्छी लगी हो तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब करें।